नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar, आप देख रहे हैं Comics Pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, Bankelal के इस हास्य और मजेदार कॉमिक्स को शुरू करते हैं, जिसका नाम है Pichhe pada bhaloo। आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ कुछ इस तरह का है। ओके, देख सकते हैं। ओके, एक सुबह जब राज दरबार की कार्यवाही आरंभ करने के लिए विक्रम सिंह ने अपना आसन ग्रहण किया तो वो हो गया चकनाचूर। कड़ाक कड़ाक, आ आइले महाराज बचिए, वाह, अरे इतना मजबूत भी टूट गया, अब तो धातु का बनवाना पड़ेगा। महाराज कितनी बार कहा है कि आप थोड़ा वजन कम करें। दम लगाकर हाइसा, जोर लगाकर हाइसा। अरे तुम सब मेरे पीछे क्या कर रहे हो? जैसे तैसे सबने मिलकर विक्रम सिंह को टूटे सिंहासन से उठाया। महाराज को इस दुनिया से उठाने के लिए मैं अकेला ही काफी हूं। <laughs> मेरा सिंहासन तो टूट गया, अब मैं कहां बैठूंगा? पिताजी आप मेरे सिंहासन पर बैठ जाइए, मैं तो गुल्ली डंडा खेलने जा रहा हूं पिताजी। फिर तुम कहां बैठोगे बेटा? महाराज ये क्या कर रहे हैं? मोहक सिंह के सिंहासन पर तो आप आधे ही आएंगे। <laughs> फिर मैं कहां पर बैठूं? आइए महाराज, मैंने आपके लिए कालीन पर आपातकालीन प्रबंध कर दिया है। हाँ, ये आसन नहीं टूटने का। <laughs> विक्रम सिंह ने अपना आसन ग्रहण किया ही था कि इसे भी ग्रहण करें महाराज। ये क्या है राजवैद्य? ये मोटापा वजन कम करने की दवा है महाराज। <laughs> अजी अब पी भी लीजिए। जी हाँ महाराज, वरना अर्थी उठाने वाला भी कोई ना होगा। <laughs> ठीक है महारानी, अगर तुम कहती हो तो पी लेता हूं। बोलो नीम हकीम जिंदाबाद, पर मुच्छर मुर्दाबाद। <laughs> राजवैद्य, ये दवा तो बहुत स्वादिष्ट थी। जी हाँ महाराज, ये ताजे पकड़े केंचुओं का अर्क था। <laughs> इसे पीकर आप केंचुए की तरह पतले हो जाएंगे। क्या? अरे इन्हें तो उबकाइयां शुरू हो गई। ऐसा तो मुझे तब हुआ था जब मोहक होने वाला था। महारानी जी फिर तो अनर्थ होने वाला है। <laughs> मेरे होते अनर्थ नहीं हो सकता महाराज। ये गोली चूस लें। गप, ये गोली मैंने घोड़ी की लीद मिलाकर बनाई है, उबकाइयों के लिए बहुत फायदेमंद है, भले उल्टियां शुरू हो जाए। <laughs> सब अपने अपनी नाक पर रुमाल रख लो। <laughs> महाराज की तबीयत खराब है, इन्हें बाहर निकालो, विश्राम के लिए भेजो। <laughs> मगर विक्रम सिंह की उल्टियां शुरू हुई तो फिर ना रुकी।
दो घंटे पश्चात विक्रम सिंह के शयन कक्ष में वैक वैक। राजवैद्य, महाराज की उल्टियाँ तो रुक ही नहीं रही। मैं उल्लू की आँख का काढ़ा बना रहा हूँ महामंत्री जी, पर उसमें उसमें डालने के लिए जंगली मधुमक्खियों का शहद मेरे पास उपलब्ध नहीं है। पर ऐसे तो निर्जलीकरण के कारण महाराज मर जाएँगे। चलो बला टलेगी। <laughs> मेरे होते वे निर्जलीकरण से नहीं मर सकते, वो तो हम सब जानते हैं। निर्जी निर्जलीकरण शरीर में जल की कमी के कारण होता है। Bankelal सेनापति, जंगली मधुमक्खियों का शहद तुम में से कौन लाएगा? महामंत्री जी, मेरे पांव में अभी खड़े खड़े झटका आ गया है और छत्ते से शहद निकालने के बाद भागने के लिए पांव तो मजबूत होने ही चाहिए। Bankelal को भेज दो, उसके पांव घोड़े की तरह मजबूत है। मोच का इलाज भी है मेरे पास। सेनापति को हाथी से झटका लगवाना होगा। Bankelal तुम जाओ, क्योंकि सेनापति को महाराज की उल्टियों की सफाई की व्यवस्था युद्ध स्तर पर करनी है। कहीं महाराज की ये बीमारी महामारी ना बन जाए। जो आज्ञा मन, जो आज्ञा महामंत्री। मैं भालू होता तो तुम्हें कष्ट ना देता Bankelal. <laughs> Bankelal बादशाह पर सवार होकर जंगल की ओर चल पड़ा। मैंने मैंने गुग्गल अपने पास रख ली है, उसे सुलगाकर उसका धुआं जब मैं छत्ते की तरफ उड़ाऊंगा तो सारी मधुमक्खियां उड़ जाएगी। फिर मैं शहद निकाल लूंगा। हिन क्यों Bankelal, सिर के बल गिराऊं या मुंह के बल? <laughs> हिन चल पीठ के बल गिराता हूं। <laughs> अबे रुक जा। आ बिल्कुल ठीक जगह पर आकर गिरा है, क्योंकि यहां मौजूद है भागो गीदड़। ये ये तो गीदड़ है, धत तेरी की, ये तो गीदड़ है, मैं तो शेर समझा था। बाप रे भागो, गीदड़ अकेले आदमी पर वार करने से नहीं चुकते। हुआ हुआ, वाह मानो, और वो भी मुझसे ज्यादा डरपोक। <laughs> हुआ हुआ। वन में ही एक स्थान पर दर्शन दे भगवान, दर्शन दे भगवान, दर्शन दे भगवान। इस ऋषि का नाम था पत्नी भक्त, जो भगवान वरदे का घोर भक्त था, जो कि उस समय भ्रमण पर स्वर्ग से पृथ्वी पर पहुंच गए थे, जो कि जो कि उस समय भ्रमण पर स्वर्ग से पृथ्वी पर पहुंचे हुए थे। दर्शन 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 दर्शन। ओह, ये तो मेरा भक्त है, इस वक्त भी मेरी कठिन आराधना में लीन है। इसे दर्शन भी दूंगा और वरदान भी। आंखें खोल वत्स, देख कौन आया है। कौन है बे? ओह भगवान, वर दे, वर नहीं दोगे भगवान?
तेरी कठोर तपस्या देखकर वही तो वही देने तो आया हूँ। मांग, क्या माँगता है? भगवान, मुझे दमे की बीमारी है और ये मुझे वातावरण में फैली धूल से होती है। ये धूलकण मुझ तक ना पहुँचे, कुछ ऐसा जुगाड़ करवा दे भगवान। मे, मेरा मतलब भगवान। तो फिर ये ले वत्स, इस मंत्र को खींच के छोड़ू कहते हैं। इसे अपनी पीठ पर टांग लो, ये आसपास की सारी धूल खींचकर पीछे को छोड़ देगा। मगर ध्यान रहे, अगर इसे किसी अन्य ने धारण किया तो फिर इसमें से ये छट, ये छूटने वाली धूल भयंकर आंधी के समान होगी और वो आंधी और इसमें से छूटने वाली धूल भयंकर आंधी के समान होगी और वो आंधी तभी रुकेगी जब इसके पिछले छेद को बंद कर दिया जाएगा। वो मंत्र देकर भगवान वरदे तुरंत ही आगे बढ़ गए और तब, अरे भगवान, अब तो दर्शन दे दे। कितनी देर से तुझे मनाने के लिए एक टांग पर खड़ा होकर तेरा नाम दर्शन दर्शन चिल्ला रहा था। तू मेरे दमे के रोग के कारण मुझसे रूठ गई थी ना। ये देख, भगवान वरदे ने प्रसन्न होकर मुझे क्या दिया है। और तभी अब तेरे सारे रोग कट जाएँगे ऋषि पत्नी भक्त, क्योंकि मैं यमदूत हूँ। तेरा समय पूरा हो गया, मैं तुझे लेने आया हूँ। <laughs> नहीं, मैं मरने के लिए थोड़े ही पैदा हुआ हूँ, बचाओ। यमदूत खिड़की से झांकती ऋषि पत्नी को नहीं दिखाई दे रहा था। यमदूत ने ऋषि पत्नी भक्त की आत्मा उसके जिस्म से खींचने शुरू कर दी। मूर्ख, जो पैदा हुआ है उसे तो मरना ही पड़ता है। <laughs> छोड़, मेरी आत्मा को छोड़ दे कमबख्त। उफ, पकड़ में क्यों नहीं आ रही? इसी पल बाकेलाल आ टकराया मृत ऋषि पत्नी भक्त से। ओह, ये क्या? ये तो बाकेलाल है। हड़बड़ाहट में बाकेलाल ने मृत ऋषि को एक तरफ़ धकेला और खुद भाग पड़ा। संयोग से ऋषि जाकर गिरा सीधा गीदड़ के आगे। वाह वाह, ओह, वो तो भाग गया, पर ये भी बुरा नहीं, मेरा पेट तो इससे भी भर जाएगा। ये शायद मुझे देखकर बेहोश बेहोश हो गया है। <laughs> बाकेलाल मेरे स्वामी को गीदड़ की ओर धकेल कर खुद भाग गया। बाकेलाल, अब तो नहीं बचेगा दुष्ट। आह, स्वामी क्षमा करना, मैं तो रो भी नहीं सकती, क्योंकि गीदड़ ने आवाज़ सुन ली तो मुझे भी फाड़ कर तुम्हारे पास पहुँचा देगा।
इधर बांकेलाल किसी तरह मधु लेकर महल पहुँचा। आओ बांकेलाल, शहद ले आए। जी हाँ महामंत्री जी, ये रहा। मगर बांकेलाल, तुम्हारे वस्त्र कैसे फट गए? सूजा तो तुम्हारा थोबड़ा होना चाहिए था। <laughs> मैंने शीशी में गुड़ की चाशनी भरी हुई है, ये शहद ही लगे, इसके लिए मैंने एक मधुमक्खी भी मारकर शीशी में डाल दी है। <laughs> बस यूँ ही जरा भालू भाई से भिड़ंत हो गई थी। सेनापति कमबख्त भाग गया, वरना आज मैं उसकी खाल भी लेकर आता। <laughs> अच्छा हुआ सेनापति कि तुम शहद लेने नहीं गए, वरना भालू अपनी गुफा में तुम्हारी खाल सजा रहा होता। उल्लू की आँख का काढ़ा तैयार है, ये शहद मिलाकर काढ़ा मैं महाराज को पिलाता हूँ। <laughs> काढ़ा बनाकर राजवैद्य विक्रम सिंह के पास पहुँचा। महाराज, ये दवा पी लीजिए, इसे पीते ही उल्टियाँ बंद हो जाएगी और दस्त लग जाएँगे, पर उसका इलाज भी मेरे पास है, करेले का उबला हुआ पानी और तोड़ी के सूखे बीज। <laughs> तभी वहाँ गूंज उठी टंकार, तेरी फू की फू, मैं मान, मैं, मैं, मैं महामंत्री बोल रहा हूँ, तुम कौन बोल रहे हो? मैं द्वारपाल अस, मैं द्वारपाल अश्वपाल बोल रहा हूँ महामंत्री जी। बांकेलाल जी कहाँ है? यही है। क्यों, क्या बात है? उन्हें फौरन भगा दीजिए या कहीं छिपा दीजिए, क्योंकि बहुत से क्रोधित ऋषि मुनि उनकी खोज में अभी अभी जबरदस्ती महल में घुस गए हैं। वे सब वे सब के सब बांकेलाल जी को साप देना चाहते हैं। एक ऋषि को गीदड़ के सामने धकेल कर उसकी हत्या के जुर्म में। क्या? फिर जब महामंत्री ने बांकेलाल को वो बात बताई तो बांकेलाल के रोंगटे भय से खड़े हो गए। बांकेलाल, जल्दी करो, महाराज के पलंग के नीचे घुस जाओ, वहाँ उल्टी के पात्र रखे हैं, इसलिए कोई ऋषि मुनि उस तरफ़ नहीं झांकेगा। <laughs> सेनापति के बच्चे, तुझे देख लूँगा। घुर्र। और तभी, अरे राजधोबी, तुम यहाँ कैसे? महामंत्री, बाहर वर्षा वर्षा के से आसार लग रहे हैं, इसलिए मैं कपड़े सुखाने के लिए यहीं चला आया। बाकी कपड़े मैंने अन्य कक्षों और दरबार में रस्सियाँ बांधकर सूखने के लिए डाल दिए हैं। अब जरा पीछे, आप जरा पीछे पीछे हट जाइए, मुझे अपने काम में दखलंदाजी बिल्कुल पसंद नहीं है। धोबी के जाने के बाद एक दरबारी ने घबराए हुए वहाँ प्रवेश किया। बांकेलाल जी, सारे ऋषि बांकेलाल जी, सारे ऋषि चप्पे चप्पे पर आपकी तलाश करते हुए आपको साप देने इसी ओर आ रहे हैं। राजकुमार मोहक ने उन्हें बता दिया है कि आप महाराज के कक्ष में हैं। क्या?
तरकीब सूझ गई बाकेलाल, जल्दी से महाराज के पजामे में घुस जाओ। <laughs> वहाँ तो जगह भी ना होगी। <laughs> सेनापति, मुँह संभाल कर बात करो। मैं उस पजामे की बात नहीं कर रहा महाराज जो आपने पहना हुआ है, बल्कि उस पजामे की बात कर रहा हूँ जो वहाँ खूंटी पर सूखने के लिए लटका हुआ है। मैं पैजामे के दोनों पैचों के नीचे नीचे से गांठ बाँध दी है ताकि अंदर घुसकर तुम नीचे से गिरो नहीं। पायजामा यही खूंटी से टंगा होगा तो किसी को पता नहीं चलेगा कि इसमें बाकेलाल है। ऊपर से मैं पजामे का मुँह नाड़े से बंद कर दूँगा, हवा तक अंदर नहीं जा पाएगी। <laughs> बम बम बोले, जय संतोषी माता की। बाकेलाल इसी कक्ष में होगा, देखते ही साप दे देना। बाकेलाल जल्दी करो, मैं इन्हें नहीं बताऊँगा कि तुम यहाँ छिपे हो। बाकेलाल छिप जाओ। बोल राजा, दुष्ट बाकेलाल कहाँ है? मैं झूठ नहीं बोलता, मेरे पैजामे में है। वह राजा होकर हमसे उपहास करता है। दे साहब, मुझे मेरी योग शक्ति बता रही है कि बाकेलाल उत्तर दिशा की ओर है। उत्तर दिशा तो यही है, पर यहाँ तो बाकेलाल कहीं दिखाई नहीं पड़ रहा। पजामे में गांठ लगा रहा था। <laughs> और तुम तो सेनापति हो, तुम यहाँ दीवार की तरफ़ मुँह करके क्या कर रहे थे? पजामे में गांठ लगा रहा था। <laughs> क्या? छी छी, तुमने यहाँ कक्ष में गंदा कर दिया और उधर राजा वहाँ उल्टी कर रहा है। लगता है विशालगढ़ में महामारी शीघ्र ही फैलने वाली है। थोड़ी देर पश्चात बाकेलाल यहाँ नहीं है, पर मेरी योग शक्ति तो बार बार बाकेलाल के यहाँ होने का आभास दे रही है। किसे पता था कि एक दिन मुझे ऋषियों से जान बचाने के लिए मुच्छड़ के पजामे में शरण लेनी होगी। तभी सेनापति जी, कपड़े सूख गए होंगे, अब इन्हें स्त्री के लिए ले जाना है। <laughs> अरे इस पजामे का भार इतना कैसे बढ़ गया? ऐसा लग रहा है जैसे महाराज की एक टांग इसमें ही छूट गई हो। अच्छा महाराज, जय राम जी की। चल मेरे गधे। हिम ठेचू ठेचू, मार क्यों रहा है? चल तो रहा हूँ। गधे के बच्चे, सन, संटी तुझे भी देख, तु सन, संटी मुझे भी, मुझे लगी भी है।
हम भी चलते हैं। शायद बाके बाके महल से निकल गया है और उत्तर की ओर भाग गया है, पर हम उसे छोड़ेंगे नहीं, साफ़ ज़रूर देंगे। अपने साथी की हत्या का भयंकर दंड देंगे। बचाओ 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 बचाओ। महाराज, गजब हो गया। आपके पैजामे में भूत है, वो हिल रहा है। मैंने नाड़ा खोलकर देखा तो भूत की चोटी मुझे दिखी। ओह, वो ज़रूर बाकेलाल होगा, पकड़ो इसे। मगर तब तक बाकेलाल पजामे से निकलकर हो चुका था दुड़की। भागो, कहीं ऋषियों ने देख लिया तो साप दे देंगे। पर मैंने ऋषि की हत्या कब की? शायद उस ऋषि को गीदड़ खा गया होगा जो मेरे धक्के से गिर पड़ा था। मेरी योग शक्ति बता रही है कि बाकेलाल अब दक्षिण में गया है और दक्षिण में है नगर। ऋषि नगर की ओर बढ़ते चले गए। इधर नगर में उस वक्त मचा हुआ था हंगामा। भागो, मक्खी दैत्य आ गया। <laughs> मुझसे बचकर कहाँ जाओगे? मैं तो भीतर जाने के लिए जाने के लिए पहले ही रास्ता बना लेता हूँ। घरों के शीशे तोड़कर खड़ाक। संयोग से मक्खी राक्षस का फेंका एक पत्थर जा टकराया नगर में बाकेलाल की तलाशी करते ऋषि खुंदकी की खुंदकी से। ओह, ये पत्थर मुझे किसने मारा? मैं उसे चट्टान मारूँगा। मेरी योग शक्ति बता रही है कि बाकेलाल भी उसी दिशा में है जिधर से पत्थर फेंका गया है। वो रहा बाकेलाल, दीवार फांद कर दीवार फांद कर जा रहा है। पकड़ो इसे और अभिमंत्रित जल फेंक कर उसे साफ दे दो। पत्थर का बदला पत्थर। ऋषि का फेंका पत्थर जाकर टकराया कांच के शैतान मक्खी राक्षस से। मेरे बीबी ने बेलन मारकर मुझे पहले ही एक जगह से फोड़ रखा है। उस जगह को भरने की भरने के लिए ही मुझे रक्त कणों की जरूरत है, क्योंकि रक्त कणों में लौह तत्व होते हैं, लौह तत्व होते हैं, जो कि मेरे जिस्म पर चढ़ी कांच की परतों को भी लौह समान मजबूत कर देंगे। तड़ाक! मगर इन डढ़ियलों ने मुझे पत्थर क्यों मारा? अब मैं परिवर्तित होता हूं अपने उस रूप में जिसके कारण मेरी मेरी नाम पड़ा है मक्खी राक्षस। <laughs> दूसरे ही पल मक्खी राक्षस का जिस्म लाखों मधुमक्खियों के रूप में बिखर गया। भिन भिन भिन। <laughs> इस कहानी को यही खत्म करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट टू में। तो मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट में। तब तक के लिए बाय। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, और जहां इस वीडियो की जरूरत हो वहां पे इसको शेयर जरूर कर देना। ओके, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और मेरे दूसरे चैनल जो कि है डिवाइन टेक्नोलॉजी, उसको भी जाओ सब्सक्राइब करो और उसकी भी वीडियोस देखो भैया। Okay, thanks for watching my video.